देश और दुनिया की खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और लेटस्ट खबरे सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन को हिट करना न भूले मुंबई के होटल से बॉलिवुड अभिनेता एजाज खान गिरफतार, मिली आठ प्रतिबंदित ड्रग्स की गोलिया विग बॉस आर्ट में बतौर कंटेस्टंट नजर आने वाले बॉलिवुड एक्टर और टीवी अभिनेता एजाज खान को ड्रग्स रखने के मामले में गिरफतार किया गया है मुंबई पुलिस की एंटी नाकोटिक्स सेल ने मंगलवार को एजाज खान को गिरफतार किया एजाज से इस मामले में पूछताच के बाद कोर्ट में पेश किया गया, जहां उसे दो दिनों पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया है एजाज खान के पास से आठ प्रतिबंदित ड्रग्स की गोलियां पाई गई हैं. एंटी नाकोटिक्स सेल ने एजाज खान को नशे की हालत में गिरफ्तार किया. एजाज के पास से आठ एक्स्टसी टेबलेट मिली जिनकी कीमत अंतर राष्ट्रिय बजार में करीब 2.2 लाख रुक्ये तक बताई जा रही है. खबर के मुताबिक एक होटल में चल रही रेव पार्टी में छापे मारी के बाद एजाज को गिरफ्तार किया गया. एजाज खान अक्सर अपने बयानों के कारण चर्चा में रहते हैं. कई बार विवादित बयान देने के कारण उनकी तीखी आलोचना भी हुई है. एजाज खान पर मॉडल एश्वर्या 24 ने अश्ली मेसेज और तस्वीरें और भेजने का आरोब भी लगाया था. एश्वर्या ने वसोवा पुलिस थान में एजाज के खिलाफ शिकायत भी दर्ज कराई थी.